तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे क्या पूछा गया, find the tenth term of the AP two seven twelve. तो हमें यहाँ पे क्या बताना है, इस AP का दसवां टर्म बताना है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हमें इसमें फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा वो हम यहाँ पे नोट डाउन कर लेते हैं। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो इसका जो हमारे यहाँ पे फर्स्ट टर्म है इसको हम यहाँ पे क्या करते हैं, ए से डिनोट करते हैं, वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, टू होगा। और उसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इसका डिफरेंस बताना पड़ेगा। डी हमारे यहाँ पे क्या होता है, डिफरेंस होता है। और डिफरेंस हमारे यहाँ पे क्या होता है, जो हमारे यहाँ पे सेकंड टर्म होता है उसको हमें यहाँ पे फर्स्ट टर्म से क्या करना पड़ता है, सब्ट्रैक्ट करना पड़ता है, मतलब एक दूसरे से घटाना पड़ेगा। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, A two minus A one. A two हमारे यहाँ पे क्या होगा, सेवन होगा, और ए वन हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो डिफरेंस यहाँ पे दोनों के बीच का कितना निकल के आ गया, फाइव निकल के आ गया। हमें यहाँ पे बताना क्या है, हमें यहाँ पे दसवां टर्म बताना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या लेके चलेंगे, ए टेन लेके चलेंगे। और इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, A plus N minus one, ये ब्रैकेट में हो जाएगा। एंड डी हमारे यहाँ पे क्या होता है, डिफरेंस, जिससे हम यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये हमारे यहाँ पे कौन सा टर्म था, ये हमारे यहाँ पे दसवां टर्म था। तो हम यहाँ पे एन की वैल्यू क्या लेंगे, टेन लेके चलेंगे। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू हमारे यहाँ पे टू हो जाएगी, प्लस एन की वैल्यू हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगी, टेन माइनस वन, और डिफरेंस हमारे यहाँ पे कितना था, फाइव था। इसको यहाँ पे फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, टू प्लस यहाँ पे आ जाएगा नाइन मल्टीप्लाई फाइव। इसको हम यहाँ पे ब्रैकेट में कर लेते हैं क्योंकि सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, टू प्लस नाइन फाइव जो फोर्टी फाइव। तो जो हमारे यहाँ पे फाइनल आंसर निकल के आएगा वो हमारे यहाँ पे कितना निकल के आ जाएगा, फोर्टी सेवन निकल के आ जाएगा। तो ये जो हमें यहाँ पे AP गिवन थी, इसका जो हमारे यहाँ पे दसवां टर्म होगा वो हमारे यहाँ पे कितना होगा, फोर्टी सेवन होगा। ये हमारे यहाँ पे क्या था, काफी सिंपल क्वेश्चन था। अब हम देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है।